शाम के टाइम में, छी छी, शाम के टाइम में जब भगवान की दिया बत्ती के टाइम होती है, उस टाइम पे तुझे कितने लोगों ने बद्दुआ दी, कितने लोगों ने तुझे बद्दुआ दी। शर्म कर थोड़ी, कहाँ जाएगी बच के इन चीज़ों से, कहाँ जाएगी बच के इन चीज़ों से तू। Hello everyone, welcome back to my channel Meenu's life. कैसे हैं आप सब? मैं बहुत अच्छी हूँ। सबसे पहले तो thank you, thank you ढेर सारे विशेष देने के लिए, बर्थडे के लिए। Thank you so much, दिल से thank you आप सबको। तो आज बात करते हैं रॉकी अंकल की माशुका, उनकी आधी घरवाली यानी उनकी साली कानी और विकृति। और एक बात, कल जब मैंने मंदिर में खड़े होकर बोला कि मैं किसी के भी, मतलब दुर्गा माँ को मैं साक्षी मानकर कहती हूँ कि मैंने कभी भी किसी के भी पति और बच्चे को नहीं बोला है और ना कभी बोलूँगी, तो दुर्गा माँ ने संकेत दे भी दिया कि मैं सच्ची हूँ, मैं सच्ची हूँ। तो इन सब टॉपिक्स पर आज बात करेंगे। एक एक मिनट, मैं पहले कैमरा रख देती हूँ, सामने रख देती हूँ मैं। हाँ, अब कैमरा रख दिया है, अब बात करते हैं। हम तो कानी, कानी कल जो तूने बोला, सबसे पहले तो ये बात तू सुन कि ये जो बद्दुआएं लोग देते हैं ना, इस तरह की बद्दुआएं, उससे होता कुछ नहीं है, समझ में आया? बल्कि जिसे बोला जाता है उसकी उम्र और बढ़ती है, पहली बात। दूसरी, जो तो ये ढिंढोरा पीटे ना घूम घूम के चैनल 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 पे, अलग अलग चैनल्स पर, कि मेरे comment को पढ़कर मंदिर भागी मंदिर भागी, तो निर्लज औरत, तेरे comment को पढ़ के मैं मंदिर नहीं भागी। कल मेरे हस्बैंड का बर्थडे था, हम लोगों को मंदिर जाना ही था। मेरा मन सुबह जाने का था, बट उनके ऑफिस होने के वजह से सुबह में मैं नहीं जा सकी, तो हम लोगों ने शाम को जाने का प्लान किया, ठीक है। इसे ही कहते हैं कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। तूने अपने सड़े हुए कीड़े पड़े हुए मुंह से जो निकाला वो माँ के आगे बोलना था, इसलिए ऐसी सिचुएशन आ गई कि हम लोग सुबह सुबह ना जाकर शाम को जा पाए, क्योंकि माँ को भी देखना था तेरे तेरा अत्याचार कि तू लोग कितनी तुम लोग कितनी अत्याचारी हो, समझ में आया? तुम लोग कितनी अत्याचारी हो ये माँ को भी देखना था, समझ में आया? तू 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 और वो प्रकृति, तुम दोनों ये बोल रहे हो कि मैंने ऐसा लिखा है तुम्हारे पति के लिए, मैंने लिखा है, मुझे प्रूफ दो। मेरी इंस्टा आईडी है Meenu three five four seven, M double E N U Meenu, short में थ्री फाइव फोर सेवन। एक बार फिर सुनो, M double E N U three five four seven. मुझे इंस्टा पर भेजो जो मैंने लिखा है।
समझ में आया? अगर एक बाप की औलाद हो तो भेजो मुझे, मैं खुद अपनी कम्युनिटी पे लगाऊंगी कि मैंने लिखा है या नहीं लिखा है, और ये सब लोग देखेंगे, क्योंकि मैं भी देखना चाहती हूँ कि मैंने ऐसा क्या लिखा है जो तू बोल रही है। क्या बोलती हो तुम लोग कि मैं, हम लोग, मैं नहीं सिर्फ हम लोगों को, सबको बोलती हूँ ना, आईडी चेंज कर करके हम लोग जाकर लिखते हैं उल्टा सीधा। तो सुनो गधियों, सुनो, हम लोगों को आईडी चेंज करने की जरूरत नहीं है। हम लोगों के पास हमारा चैनल है, हमारा मुंह है, हमारा चेहरा है, जो तुम लोगों से कई गुना अच्छा है। भगवान ने दिया है हमें, समझ में आया? भगवान ने दिया है और हम लोग ओपन बोलते हैं, जो बोलते हैं हम लोग जिगरा रखते हैं। तुम लोगों की तरह आईडी बनाकर इधर से उधर घूमते नहीं रहते हैं, उल्टा सीधा बकवास हम लोग नहीं करते रहते हैं, कोई भी नहीं। समझ में आया? हम लोगों को जो बोलना होता है हम लोग अपने चैनल पर बोलते हैं। अरे शर्म करो, तुम लोग पॉटी का कीड़ा हो, पॉटी का कीड़ा, समझ में आया? गोबर का कीड़ा फिर भी खाद बनाने का काम आता है, पौधों को हरा भरा करता है, पर तुम लोग तो पॉटी के कीड़े हो, सड़न वाले, सड़न वाले तुम लोग हो। समझ में आया? जहां जाती हो वहां दिमक की तरह तुम लोग लग जाती हो, चैनल को खा जाती हो, समझी? बेशरम, भेजना मुझे विकृति तू भी और कानी तू भी। और ये जो तेरा चल रहा है ना रॉकी अंकल के साथ, बेशरम शर्म कर, शर्म कर। खुद तो क्या क्या गुल खिलाती रहती, दूसरों को बोलती है। बेशरम औरत, शर्म नहीं आता है? अनारकली के पीछे पड़ी हुई है, अनारकली का घर बर्बाद करने पर तुली हुई है। बख्श दे आंटी को, बख्श दे। वैसे भी बेचारी आंटी दिन भर लगी पड़ी रहती है, दिन भर। कम से कम तू तो तरस खा, बेशरम। और वो आधी घर वाली तू भी, तू भी जो साथ साथ लगी रहती है ना, समझा अपनी बहन को, आधी घर वाली, समझ में आया कि किसी का घर ना बर्बाद करे, किसी का घर ना बर्बाद करे जो अंकल के पीछे लगी हुई है। अंकल तो हैं ही दिल फेंक, अंकल तो comment पिन कर रहे हैं। अच्छा हुआ कि मुझे अभी वीडियो बनाने से पहले एसएस मिल गया। अभी मैं वीडियो बना रही हूँ ना, सवा सात हो रहा है शाम का, मुझे एसएस मिल गया पहले ही। टाइम मैं इसलिए मेंशन कर रही हूँ कि मुझे अभी थोड़ी देर पहले एसएस मिला और मैंने मेरे सारे फ्रेंड्स को बताया, उसके बाद मैंने वीडियो बनाना शुरू किया। समझ में आया? बेशरम हो तुम लोग, बेशरम, तुम लोगों से बड़ी बेशरम नहीं। अब आते हैं मंदिर वाली बात पर। अब हाँ, जब तूने ये बात बोली ना, जब तूने ये बात बोली कि मैंने लिखा है, मैं मंदिर में थी ना, वहीं पर हमारे टाटा नगर में ये मंदिर बहुत ज़्यादा पहचाना मंदिर है और यहाँ की सारी मनोकाम सारी मनोकामनाएं ज़रूर पूरी होती हैं। कोई भी अगर टाटा का हो तो पता कर लेना, अगर कोई हो तो तुम लोगों का यहाँ पे। समझ में आया? मैंने मंदिर में बोला कि मैं दुर्गा माँ को साक्षी रखकर बोलती हूँ। मंदिर बंद होने होने का टाइम आ गया था, आठ बजने वाले थे, लॉकडाउन आठ बजे से होता है, मंदिर बंद होने होने का टाइम आ गया था, बहुत कम लोग थे। मैंने सिर्फ इतना बोला कि मैं माँ को साक्षी मानकर ये कहती हूँ कि मैंने कभी किसी के पति और बेटे को बुरा नहीं बोला है और ना मैं कभी बोलूँगी।
मैंने नोटिस उस टाइम नहीं किया था, घर आकर जब मैंने वीडियो देखा मेरे हस्बैंड के फ़ोन से, तब मैंने नोटिस किया। जैसे ही मैंने ये बात बोली, घंटी बजी है। वो कहते हैं ना कि आप कोई मन्नत करो या कोई सच्ची बात बोलो या आपके घर किसी बच्चे का जन्म हुआ, कोई आया तो कोई पवित्र ध्वनि, चाहे मंदिर की हो, आजान की हो, कहीं की भी हो, कोई पवित्र ध्वनि, शंख, घंटी, आजान या कुछ भी सुनाई दे, कुछ भी अगर सुनाई दे तो वो बात सच्ची होती है, आपकी मन्नत पूरी होती है, आप सच्चे हो। तो मुझे तो Mata raani ने भी इशारा कर दिया, बेशरम तिलमिलाई थी मैं, हाँ मैं तिलमिलाई थी, थोड़ा सा थोड़ा सा मैं तिलमिलाई थी, इंसान हूं मैं, तिलमिलाऊंगी मैं, इंसान हूं मैं। मैंने तो तुझे लिखा भी नहीं तभी भी तो इतना तिलमिलाई। और तुम लोग जो घूम घूम के रोज बेकसूरों को बद्दुआ देते हो ना, आह ले रहे हो हमारी आह, तुम लोगों को तो भगवान भी नहीं बचाएंगे, तुम लोगों को भगवान भी नहीं बचाएंगे। क्या बोला मुक्ता दी ने? मुक्ता दी ने बोला ना, हम्म, तुम लोगों को सच में भगवान नहीं बचाएंगे। शर्म करो तुम लोग, शर्म करो। थोड़ी सी भी शर्म होगी ना तो अपना गंदा सा मुंह लेकर आना नहीं, समझे? मैंने तुम लोगों को बोला था ना, अपनी असली शक्ल के साथ आओ, अपनी असली शक्ल के साथ आओ, नहीं तो तुम लोग दोगले हो। तो तुम लोग तो आए नहीं अपनी असली शक्ल से, यानी तुमने प्रूफ कर दिया कि तुम दोगले हो। तो दोगलों से तो ऐसी ही बातें की जा सकती है ना, इससे ज्यादा तो और किया नहीं जा सकता है। ऐसी ही घटियापंती की उम्मीद हो सकती है दोगलों से। और ये नीच नीच जो तुम लोग गंदगी के अड्डे पर बैठी रहती हो ना, दिन भर गंदगी फैलाती रहती हो, अपनी वे नीचता ही बंद करो, समझा? समझ गए ना तुम लोग? बेशरम औरतें, शर्म कर। भेज मुझे वो एसएस, भेज, मैं भी देखती हूँ, मैं भी देखती हूँ कि मैंने कहाँ लिखा है। नकली आईडी से तुम लोग घूमते हो, नकली आईडी से तुम लोग बात करते हो। हम लोगों के पास जिगरा है बोलने का, तुम लोग जैसे बेशरम नहीं है हम लोग कि आईडी नकली बना ली, उस पर किसी का भी नाम लिख दिया, पता नहीं तुम लोगों का असली नाम भी वो कानी और विकृति है भी या नहीं है, ये तो कोई नहीं जानता ना। शक्ल तो तुम लोगों की है नहीं उस पर। और क्या पता गूगल से किसी का फोटो डाउनलोड करके तुम लोग शक्ल भी किसी की चिपका लोगे, उसके बाद बोलोगे देखो हम लोग आ गए अपनी असली शक्ल से। कैसे हम लोग मान कैसे लेंगे कि तुम लोग ही हो वो सब? हम लोगों को ना भगवान ने कलेजा दिया है, अपने असली चेहरे, अपनी असली पहचान के साथ अपना असली शहर का नाम बताते हैं, अपना असली नाम हम लोग बताते हैं, अपने पूरे परिवार को दिखाते हैं वीडियो में। हम लोगों के पास जिगर है, तुम लोगों की तरह मुंह चोर नहीं है हम लोग। वैसे भी तुम लोग अपना कलंकित चेहरा लाओगे कैसे? दिन भर तो घूम घूम कर घूम घूम कर तुम लोगों को इतनी गाली पड़ती, इतनी गाली पड़ती है, तुम जैसे बेशरम। और क्या बोला तुमने कि हाँ मैं मेरे बेटे के सामने, मेरे बेटे के सामने मैं नहीं पढ़ती हूँ comment, हाँ नहीं पढ़ती हूँ मैं, नहीं पढ़ती हूँ, क्योंकि तुम लोग पॉन लैंग्वेज में बात करते हो। तुम लोग अपने बेटे से बैठकर पॉन लैंग्वेज डिस्कस करने में कंफर्टेबल हो, समझ में आया? इसलिए तुम लोग बात करते होगे, पर हमारे घर में ये नहीं चलता है। हम लोग ऐसे नहीं हैं, हम लोगों के अंदर शर्म हया और हमारे घर की हर चीज की एक रिश्ते की मर्यादा है जो तुम लोगों में नहीं है। तुम लोग बेशर्म हो, बेशर्म हो तुम लोग, एक नंबर के। हिम्मत होगी ना तो आ जाना, मैंने तुम लोगों को ब्लॉक नहीं किया, आना मेरे कम्यू-, मेरे कम्युनिटी पे भी आना और मेरे इस पे भी आना, वीडियो पे भी आना, अगर हिम्मत होगी तो। और मैं प्रॉमिस करती हूँ ना मैं तुम लोगों को ब्लॉक करूंगी ना तुम लोगों को comment डिलीट करूंगी। तुम लोग जो बोलना होगा तुम लोग बोलना, बोल कर दिखाना बस। उसके बाद जवाब सुनने के लिए भी तैयार रहना अच्छे से। समझती क्या हो तुम लोग बेशरम, तुम लोगों को शर्म नहीं आती है, कुछ भी बोलती हो। भेजो मुझे वो एसएस भेजो, अगर जिगर है तो, सही हो तो। अगर सच्ची होगी ना तो जरूर भेजेगी, वरना खुद से आईडी बनाकर तुमने खुद से लिखा होगा और खुद से ये काम कर रही होगी तुम लोग। तुम दोनों की जो जोड़ी है ना, दोनों बहनों की जोड़ी अभी अंकल के पीछे पड़ी हुई है जो, समझ में आया? हाँ हाँ समझती हूँ, समझती हूँ मैं कि घर से निकाल दिया गया है तुम्हें, इसलिए दिन भर चैनल दर चैनल भटकती फिरती हूँ, दूसरे मर्दों के पीछे घुस घुस कर बीच बीच में पॉर्न लैंग्वेज में बातें करती हूँ तुम लोग, समझती हूँ मैं, घर से निकाल दिया गया है बेशर्मो, समझ में आया? और अगर कुछ बोला ना दोबारा तो इससे भी बुरा जवाब सुनने के लिए तैयार रहना। मैं बताती हूँ तुम लोगों को, ये जो तुम लोग करते हो ना, ये सब जो करते हो तुम लोग गंदगी, इस गंदगी पे मैं लगाम लगा के रहूंगी, मैं लगाम लगा के रहूंगी, याद रखना तुम लोग। औकात तो है नहीं आके सामने से बात करने का, औकात होती ना सामने से बात करती। देख मैं अपने चेहरे से बात कर रही हूँ, देख देख तू। और मुझे जिस दिन comment करना होगा ना, मैं सामने से तुझे comment में रिप्लाई करूंगी, सामने से, समझ में आया? कल शाम के टाइम में, छी छी, शाम के टाइम में जब भगवान की दिया बत्ती के टाइम होती है, उस टाइम पे तुझे कितने लोगों ने बद्दुआ दी, कितने लोगों ने तुझे बद्दुआ दी। शर्म कर थोड़ी, कहाँ जाएगी बच के इन चीजों से, कहाँ जाएगी बच के इन चीजों से तू। सुबह शाम जब भगवान का नाम लेने का टाइम होता है, लोग दिया बत्ती कर कर बैठते हैं, जब फोन हाथ में लेते हैं तो तुझे भगवान, तुझे लोगों ने बद्दुआएं दी है, बद्दुआएं दी है तुझे लोगों ने। कहाँ बच के जाएगी तू? बचना, अगर बचना होगा ना तो बच लेना इन बद्दुआओं से तू, समझ में आया? जैसा बोएगी वही काटेगी, समझी तू बेशरम औरत? तूने एक बोला ना, देख तुझे कितने पड़े। यही होता है भगवान का न्याय, यही होता है, समझ में आया? चल नीच, तुझसे तो यही उम्मीद करी जा सकती है कि तू और गिरेगी और नीचा बोलेगी और गंदा बोलेगी। नीच है तू, नीच। वो विकृति भी और तू भी, तुम दोनों नीचों की जोड़ियां जो है ना, रॉकी अंकल का घर खराब कर रही हैं, समझ में आया? बख्श दो रॉकी अंकल को, बख्श दो, बेशर्मो बख्श दो।